Press the bell icon on the YouTube app and never miss.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है jai hind reactions पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट, एक इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही दमदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे पाकिस्तान के मशहूर पत्रकार सोहैब चौधरी को, उनकी स्पेशल गेस्ट होंगी भारत की बेटी और Kashmir से उभरती हुई पत्रकार Urfana मीर, जो कि बात करेंगी ना सिर्फ हमारे प्यारे देश भारत के बारे में बल्कि भारतीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र Modi जी और भारत की सेना यानी Indian Army के बारे में। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, इसे अंत तक देखें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट और इंपॉर्टेंट वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।
नहीं है किसी की, ऐसा Kashmir में किसी की गवर्नमेंट नहीं है। और ये जो जितनी भी यहाँ पे प्रोजेक्ट आए हैं ये बीजेपी बीजेपी ने अपने तौर पे या एक नेशनल वो मतलब नेशनल गवर्नमेंट है नेशनल लेवल की, इसलिए उन्होंने यहाँ पे ये प्रोजेक्ट किए हैं। और अगर गवर्नमेंट आ जाएगी, अगर गवर्नमेंट आ जाएगी किसी की भी, मतलब आप ज्यादा बेहतर जानती है Kashmir के मामला और वहां की डेवलपमेंट के हवाले से, तो आपको लगता नहीं कि ये डेवलपमेंट डबल हो जाएगी या उससे भी ज्यादा?
डेफिनेटली, डेफिनेटली। देखिए, पहले तो मैं ऐसा बोलूंगी कि जब से आर्टिकल 370 रिमूव हुआ था तब से ऐसे बहुत सी चेंजेस आई हैं हमारे Kashmir में। और सबसे बड़ी चेंजेस, सबसे बड़ी चेंज क्या है? सबसे बड़ी चेंज यही है कि जो हमारा यूथ रोड पे पत्थर लेके निकलता था ना, अब वो नहीं निकल रहा। अब उनके हाथ में Modi जी ने पेन और किताब थमाई है कि भाई तुम पढ़ो, तुम्हें पढ़ने के लिए, तुम्हारी ये उम्र जो है ये पढ़ने के लिए है, तो तुम पढ़ो। तो पांच साल से Kashmir में इलेक्शन नहीं हुए। हर पॉलिटिकल पार्टी, मैं आपको पॉलिटिकल पार्टीज बताती हूँ जो यहाँ की रीजनल पॉलिटिकल पार्टीज है, चाहे एनसी हो, नेशनल कॉन्फ्रेंस हो, पीडीपी हो, या फिर अपनी पार्टी हो, या फिर you know आजाद साहब की पार्टी हो, या फिर पीपल्स कॉन्फ्रेंस हो, जितनी भी यहाँ पर पॉलिटिकल पार्टीज है सब अपने काम में लगे हुए हैं, सब जोरों जोरों से लगे हुए हैं। लेकिन अभी स्ट्रॉन्ग पार्टी का मैं नहीं कह सकती, क्योंकि देखो हमने जो अभी तक कवर किया है हमें यही दिख रहा है कि सारी पॉलिटिकल पार्टीज लगी हुई है। लेकिन एक चीज मैं ये भी ऐड करूंगी, जो हमें किसी ने नहीं दिया, जिस चीज की हमें बहुत नीड थी, वो कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली बीजेपी ने दिया है। अब यूथ के लिए बीजेपी क्या करेगी, बीजेपी का मैनिफेस्टो क्या रहेगा, क्योंकि अगर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र Modi जी आएंगे तो कहीं ना कहीं मैनिफेस्टो भी डिस्कस होगा कि Kashmir में आने वाले दिन जो है कैसे हो गया है। आज जो आम लोग हैं ना वो बेवकूफ नहीं है, वो अब उन पॉलिटिकल पार्टीज के चक्कर में नहीं पड़ रहे हैं जो उन्हें you know वो आ, हम कह सकते हैं कि इमोशनली ब्लैकमेल करती थी, अत्याचार करती थी। ऐसा नहीं है कि उन्होंने कभी हमारे ऊपर ग्रेनेड वगैरह फेंके हो, नहीं, लेकिन अपनी बातों में, अपनी you know उन सारी सिचुएशंस में उलझाना। तो अब जो लोग है ना वो बेवकूफ नहीं है, लोगों को समझ आ गया है कि अगर बीजेपी जीतती है, इन केस अगर बीजेपी जीतती है तो Kashmir कहां से कहां पहुंच सकता है। अगर कोई रीजनल पॉलिटिकल पार्टी जीतती है, चाहे वो एनसी हो, तो एनसी को ज्यादा Kashmir के बारे में पता है जितना बीजेपी वालों को नहीं पता, तो क्या पता और डेवलपमेंट आए। अगर पीसी जीतती है या फिर पीडीपी जीतती है, तो कोई भी जीते, हमारा मेन मोटो रहता है कि काम हमारे लिए कौन करेगा, क्योंकि एक स्टेट को बनाने के लिए अभी तो फिलहाल हम स्टेट नहीं है, अभी फिलहाल हम यूटी हैं, तो एक पूरी you know UT को चलाने के लिए किस तरीके से सरकार हमारे लिए काम करेगी वो मैटर करता है।
ठीक हो गया।
लोग किसको वोट डालेंगे वो तो हमें बाद में ही पता चलेगा जब इलेक्शन का रिजल्ट आएगा।
Urfana जी, मैं ये कहना चाहूंगा कि अगर हमें देखते हैं लोग पसंद करते हैं, उसकी बहुत सी रीजन हो सकती है, लेकिन एक रीजन मेरे ख्याल से ये भी है कि जो मेरे माइंड में क्वेश्चन आता है मैं सामने वाले के सामने वो क्वेश्चन रखता हूँ, आगे जवाब जो भी आप दें, कोई भी एरिया हो, कोई भी कंट्री हो, कोई भी सिटी हो, वहां पे कोई ना कोई इश्यूज तो जरूर होते हैं। तो क्या कहना चाहेंगी Kashmir में अगर मैं पूछूं कि बहुत सी डेवलपमेंट हो रही है, सब कुछ हो रहा है, लेकिन एक दो इशू का पूछना चाहूं तो क्या कहना चाहेंगी? और दूसरे नंबर पे, दूसरे नंबर पे फ्रीडम ऑफ स्पीच, मतलब याना मीर जी ने यूके पार्लियामेंट में एक स्टेटमेंट दी, उन्होंने बोला कि मैं मलाला नहीं हूं, जो मतलब जो मुझे इश्यूज नजर आते हैं, उनका जो कहने का मतलब ये था कि मैं उसको रेज करती हूँ, उनके ऊपर आवाज उठाती हूँ और मैं सेव हूँ, महफूज हूँ।
हाँ हाँ बिल्कुल।
क्या कहना चाहेंगी Kashmir में अगर जैसे आप जैसे जर्नलिस्ट हैं, आवाज उठाते हैं फ्रीडम ऑफ स्पीच के हवाले से, आपका क्या ओपिनियन है?
मैं आपको एक ही चीज कहूंगी, अगर हमारे पास फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं होता ना तो अभी मैं आपके साथ बैठ के ये डिबेट नहीं कर रही हूँ। That's it. क्योंकि हमें सब देखते हैं, मतलब यू नो मैं बोलूंगी जितने भी Kashmir में इस टाइम लोग हैं सब हमें देखते हैं।
बिल्कुल।
तो अगर हमें कहीं से रोक टोक होती तो हमें साफ साफ ये कह दिया जाता कि भाई तुम इस प्लेटफॉर्म पे जाके बात नहीं कर सकते, तुम्हें जो है अगर तुमने इस बंदे के साथ बात की या इस प्लेटफॉर्म पे बात की तो तुम्हारे साथ अच्छा नहीं होगा, या तुम्हें जो है आगे खुद इसकी भरपाई करनी पड़ेगी। लेकिन फ्रीडम ऑफ स्पीच इतना है कि याना दी, आ, मैं तो पर्सनली उन्हें जानती हूँ क्योंकि मैंने उनके साथ काम किया है, और आ, मैं कहूंगी कि जो मैंने उनके साथ काम किया, जो मैंने उनसे सीखा, अगर याना दी ओपनली ये बात कह सकती हैं कि I am not Malala, तो ऑब्वियसली Kashmir की हर बेटी आवाज उठा सकती है और Kashmir की हर बेटी जो है बात कर सकती है। अब आपने कहा कि इशू क्या है, देखो मैं आपको कहूंगी कि हाथ की पांच उंगलियां जो है वो बराबर नहीं होती, तो कहीं ना कहीं हर स्टेट में हर कंट्री में जो है इश्यूज रहते हैं।
बिल्कुल।
अब अगर मैं पाकिस्तान में बात करूंगी तो पाकिस्तान में इतने सारे इशू है कि हम उस पर बात अगर चर्चा करेंगे तो हमें पूरा दिन चाहिए उन चीजों पे चर्चा करने के लिए।
बिल्कुल।
Kashmir में हमें डेवलपमेंट दिख रही है, Kashmir में हमें टूरिज्म इंक्रीज होता हुआ दिख रहा है। अगर मैं आपको बताऊंगी कि इस साल लगभग लगभग रिकॉर्ड्स में थोड़ा सा मुझे देखना पड़ेगा, सॉरी, हाँ, अ, मैं अगर अब टूरिज्म की बात करूंगी, इस साल जो है Kashmir में टूरिज्म पिछले साल से दुगना आया है।
जी जी
तो टूरिज्म से किसका फायदा है आप मुझे बताओ?
बिल्कुल है।
टूरिज्म क्या बाहर के लोग आके यहाँ पे होटल चला रहे हैं? नहीं। क्या बाहर के लोग आके यहाँ पर रेस्टोरेंट चला रहे हैं? नहीं। क्या बाहर के लोग जो है यहाँ पर अपनी गाड़ियां प्रोवाइड कर रहे हैं, शिकारा प्रोवाइड कर रहे हैं? नहीं, आम कश्मीरी है। तो टूरिज्म से किसको फायदा हुआ? आम कश्मीरी को फायदा हुआ। हाँ, अब एक चीज है कि यूथ सफर कर रहा है।
यूथ जो है काफी सफर कर रहा है, क्योंकि नौकरियां जो है फिलहाल की हमारे पास कोई गवर्नमेंट ही नहीं थी। जब हमारे पास सरकार थी तब हमें नौकरियां नहीं मिली, तो अब हम क्या एक्सपेक्टेशंस रखेंगे।
हम्म,
अब जो है हम चाहते हैं कि इलेक्शन हो, एक पॉलिटिकल पार्टी बने, एक चीफ मिनिस्टर बने और वो हमारे यूथ को इंगेज करे। बस यही जो है हमारा एक छोटा सा रिक्वेस्ट है और यही जो है हम इशू, इसी सिर्फ एक ही इशू हम फेस कर रहे हैं कि हमारा जो यूथ है वो किसी गलत रास्ते पे ना चले और वो जो है अपना काम करे, जो उसके पास टैलेंट है वो शो करे। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बताऊंगी, जो पहाड़ी इलाके हैं ना, वहां पर Indian Army का क्या रोल है। Indian Army ने वहां पर कैंप्स खोल के रखे हैं, वो वहां पर पेंटिंग कंपटीशन कराते हैं, वो वहां पर डांस कंपटीशन कराते हैं, वो वहां पर सिंगिंग कंपटीशन कराते हैं, वो वहां पर एक्टिंग कंपटीशन कराते हैं। क्या उनको ये सब कराना चाहिए? नहीं, ये तो कराना चाहिए हमारी आम सरकार को, लेकिन ये करा कौन रहा है? Indian Army. इसलिए ताकि हमारा जो यूथ है वो इन्वॉल्व रहे। आ, मैं आपको बताती चलूंगी, जो मेरा भाई है ना, मैं पर्सनली अगर अपने घर वालों पे आऊंगी, मेरा जो भाई है वो इस टाइम Indian Army के थ्रू बाहर पढ़ रहा है। तो मतलब देखो, जो बच्चा, हाँ, जो ट्वेल्थ तक जो है फ्री ऑफ कॉस्ट, उसको कुछ भी पे नहीं करना है। और मेरे भाई जितने करना से लगभग चौदह से पंद्रह बच्चे जो है हर साल निकलते हैं, वो किसके थ्रू जाते हैं? आर्मी के थ्रू जाते हैं, आर्मी के थ्रू अपनी स्टडीज कंप्लीट करते हैं, प्लस उन्हें एथलीट भी बनाया जाता है, यानी कि उन्हें गेम्स भी सिखाई जाती हैं। तो जो काम सरकार को करना चाहिए फिलहाल वो Indian Army कर रही है, and we are you know expecting for same thing. हम बोल रहे हैं कि जब सरकार बनेगी तब uh, ये सारी चीजें होंगी और हमें उसी चीज की ही तलाश है और कुछ नहीं। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह हम बहुत अच्छे से चल रहे हैं, हमारे पास राइट ऑफ स्पीच है, हमारे पास हम कुछ भी पहन सकते हैं, हम कहीं भी बातचीत कर सकते हैं, हम जो है अपने हिसाब से चलते हैं।
ठीक है।
हमें लगेगा, मतलब ऐसा भी नहीं है कि मैं आपको बोलूंगी, मतलब फॉर एग्जाम्पल मैं अपनी बात करूंगी, अगर मेरे मेरे को वो पार्टी चोर लगेगी तो मैं जाके सीधा उनके मुंह पे बोलूंगी कि भाई तुम चोर हो, क्योंकि तुमने चोरी की है और ये सारी चोरी है। तो यहाँ पर इतना बोलने का स्पीच है कि हम कहीं पे भी कुछ भी बात कर सकते हैं। मैं आपको आज का ही एक वीडियो दिखाती हूँ। अब ये जो है ये हमारे हमारे चैनल पे आज ही अपलोड हुआ है। एक छोटा सा डिबेट था हमारा एक पॉलिटिशियन के साथ, थोड़ा सा दिखाऊंगी और फिर मैं कमेंट सेक्शन की तरफ जाऊंगी।
हम्म,
आ, ये देखिए आप, ये हमारा डिबेट था।
ये बात कह रहे हैं कि चाहे कुछ भी हो जाए हम बीजेपी को वोट नहीं देंगे। अगर बीजेपी को लोग वोट नहीं देंगे तो वो बीजेपी अपना वोट बैंक कहाँ से बनाएगी? मैनिफेस्टो क्या रहेगा सर अगर इलेक्शन
मैनिफेस्टो के लिए हमारी एक कमेटी होती है।
और बीजेपी का दावा है कि अब की बार पचास के पार, तो सर वो पचास के पार कैसे?
तो ये एक बीजेपी के सीनियर लीडर हैं जिनके साथ आज हमने बात की। अब मैं आपको थोड़ा सा कमेंट सेक्शन दिखाऊंगी, प्रैक्टिकली बात करते हैं।
हम्म, हम्म।
आप देखो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर सिर्फ सिर्फ कमेंट सेक्शन में लिखा गया है one of the greatest personality, we support for BJP, BJP is going to win, BJP is a great party. जितने भी कमेंट आए हैं सब जो है बीजेपी के फेवर में है।
और और जाहिर बात है डेफिनेटली।
तो ये चीज हम नहीं देख रहे हैं।
ठीक है, डेफिनेटली जो सोशल मीडिया यूज करते हैं उनमें ज्यादा।
ये चीज हम नहीं कह रहे हैं, ये चीज लोग कह रहे हैं, वो भी कमेंट सेक्शन में आके।
जी। और वो जो लोग हैं जो कमेंट सेक्शन में बोल रहे हैं वो ज्यादातर यूथ होगी, और यूथ की जो उम्मीद है वो आपने बताया कि भाई जिस पार्टी।
हम्म।
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह सोहेब चौधरी जी के सवाल और Urfana मीर के दिए गए जबरदस्त जवाब आपको काफी पसंद आए होंगे, जहां पे इस कश्मीरी बेटी ने ना सिर्फ बात की हमारे प्यारे देश भारत के बारे में, बल्कि ये भी कहा कि आज तक कश्मीरियों को जो हक किसी भी सरकार ने नहीं दिए वो Modi सरकार ने उनको दिए। और खासकर उन्होंने बात की याना मीर के बारे में। जैसे कि हम जानते हैं पिछले महीने याना मीर जब यूके की पार्लियामेंट में गई तो उन्होंने ये कहा कि वो Kashmir की बेटी है, भारत की बेटी है और वो भारत में एकदम सुरक्षित है, वो पाकिस्तान की मलाला की तरह नहीं है जो मलाला जिस पर तालिबान ने हमला कर दिया था। और आपने देखा कैसे Urfana मीर ने बिल्कुल ग्राउंड रियलिटी बताई, Indian Army का रोल बताया, कैसे भारत की आर्मी ना सिर्फ भारत के बॉर्डर्स की सुरक्षा करती है, जो Kashmir के बच्चे हैं उनको भी प्रोत्साहन देके आगे बढ़ने का मौका देती है। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफी पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपनी लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाते रहे। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी जबरदस्त वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।